प्रदेश के सभी चोटे और बड़े शहरों में अब शनिवार को भी लॉकडाउन रहेगा मुखी मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने गुरुवार को यह एलान कर दिया शिक्रवार शाम 6 से सुमवार के सुबा 6 बजे तक लगातार लॉकडाउन 60 घंटों का रहेगा मुखी मंत्री ने कहा कि मेरी मंशा कभी भी लॉकडाउन की नहीं रही है गौड तलब है कि एक दिन पहले ही प्रदेश के शहरी शेत्रू में नाइट कर्फ्यू लगाया गया था अब पूरे मध्ध प्रदेश में सभी सहरों में सुक्रवार को साम को 6 बजे से लेके सनीवार इतवार अब स्वंबार के सवेरे 6 बजे तक शहरी शेत्र बंद रहेंगे लागडाउन रहेगा बाकी जिन सहरों में संकट पैसेंट की संख्या का बढ़ा है वहां क्रैसिस मैनेजमेंट ग्रूप की बैठक करके वह आवस्यक और उप्यूक्त फैसला करेंगे हम बड़े सहरों में कंटेन्मेंट एरिया भी बना रहे हैं जहां बहुत ज्यादा संक्रमन है वहां कंटेन्मेंट एरिया को भी कंटेन करेंगे उसको भी बंद किया जाएगा क्रैसिस मैनेजमेंट ग्रूप बाकी सहरों में जहां बाइरल लोड ज्यादा है आज बैठ के विचार करेंगे छिनवाडा और साजापुर में कली फैसला ले लिया था बाकी सहरों के बारे में चर्चा करके फैसला होगा क्रैसिस मैनेजमेंट ग्रूप्स की बैठके हो यह भी हम निर्देश दे रहे हैं मेरी मनसा कभी भी लागडाउन की नहीं रही है लेकिन यह अभूत पूर्व संकट है एक तरफ हम इलाज की सारी विवस्थाएं बनाएंगे कल मैंने तेक किया था कि 36,000 विस्थर हम करेंगे आज मैंने फिर टीम के साथ बैठक करके हमने यह फैसला किया है कि संख्या विस्थरों की एक लाख बढ़ा के की जाएगी इन मैंसे कुछ कोविट केयर सेंटर में होंगे जो हर एक जिले में एक प्रारंब करने का फैसला ले लिया गया है EMS TV के लिए राम पवार की रिपोर्ट